करना मैं इनकी दूसरी शादी कराने जा रही हूँ क्योंकि आप घर का जिम्मेदारी और काम मेरे बहुत गर्मी थी उपर से हेलवेट लगा रखे थे ला क्या ही वेता है उपर से छंडा पानी पी लिए ना अचानक देखा इस तो देखो मैं किती खुब्सूरत लग रही हू और मैं तयार होकर आई थी पूजा में और हैलो दोस्तों गुड मार्निंग कैसे हैं आप लोग आसा करते हैं बहुत जुक्त करते हैं चलता रहता है ना तो बहुत जोड़ जो से आवाल आता है और करूंगी सोपिंग और नूंगी मैं सब और खाने वाली चीज जैसे हम हमारी वाइप है तो चले दोस्तों भी थोड़ा सचाय नास्ता कर लेते वीडियो का एडिटिंग गटना है फिर मिलते हैं आप लोगों मुझे परपोज नहीं किया अच्छा परपोज कर देंगे उनलों का फोल लाने के लिए यानि गुलाब को पर अच्छा पर गुलाब तो मॉर्णी के टामी फिर से एक बर नहावा के फ्रेस होगा है क्योंकि मॉर्णी को नहाय था भी नहा लिए क्योंकि भाई सहाब अभी जाना है इनक्या पूजा है कोई तेपता जी का मंदिर में लेकर कि इनके पैकिंग कर लिए और इदर और घुलाब खासी के एकदम लेहर बढ़ रहा थंड़ा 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 कोड़िंग अच्छा ये बच्चों को नबाल कहा है बांते हो गर्मी बहुत लगती है इसलिए में हियार इस्टेल पर डादा ध्यान नहीं दें सब पमेड में बोलते हैं कि भाभी कि आप बहुत सुंदर है थोड़ा है यार इस्टेल संहीं करें मुझसे बर्गास किसने बोला आपको सुंदर कौन हो बदनसीर अब पहले क्यों नहीं बोला वे पहले बोलते तो ये मेरे हाथ नहीं लगती इसे सामने वाले घर में भी पुजओ था तो उन्होंने इन्वाइट किया है तो अभी मोग पीजिनधय पिजिल्ली मीच यादा उधेगा तो चलिए दोस्तों उनके घर पे मिलते हैं आप लोगोश तो घैस्त मेरे हजबिन ताला लगा रहे हैं और अभी हम लोग जा रहे हैं पूजा है और हजबन जी किते स्मार्ट लग रहे हैं आज है कि देवीजी के घर पर आ गए ते मस्त खाना खा लिए इसलिए कोल के रखे रहे देना दोस्तों कि गर्मी बहुत लगते दूप बहुत ज्यादा इसी विज़े से चेकर कि आओ दर आओ कि आप खाना क्यों निखा है तो मंदिर के तरफ निकल चुके हैं बहुत ही प्यारा रास्ता है काओं की यादा रहे पूरा अभी ये सरग जो इंद्वान हो रहा है अभी चारो तरफ गिट्टी पड़ा हुआ है देवीजी को हमने बोला है कि अगर सो गई तो उठागा पटक देंगे इसे गाड़ी के उपर से चलते गाड़ियों पर सो जाती है चलाने में पता है हमको तकलिप क्या होता है कि मेरे पीट फिल लट जाती है ऐसा लटती है कि जैसे की बेड़ सोफा उस पर गार से लिट जाती है और हम हैंडल साही से समाल ले पाते हैं एक तो हम वजणधार उपर से घाड़ी तो यह है देवी जी का पुस्तेनी गाव और यहां पर देवी देवताजी रहते हैं इस घरकंदर में और यहीं पेन लोगों ने पूजा किया अभी हम लोग पाँपकड़े हैं तो देखो हस्बेंट जी मुझे लेकर आये हैं यह हमारे यहां जो राणी साहिब रहती है उनका हवेली था इसे एक तरफ से बोलते हैं किला बहुत सालों पुराना है बरसों पुराना जब हमारे पुर्खों के पुरिखा जिंदा थे तब का है तो हम इधार का लोकेशन द पापा की तरह की सो मेरी सिस्टर घूम रही है वैसे अच्छा लग रहा है हम तो हम भगए इतनी दूर ही चड़ने में और बहुत अच्छा लग रहा है क्या लुकेशन ने पता नहीं किसके घर के बरांदे में गाड़ी लेकर चले गए यह तो दूसरे के घर पर अपना ही चलाते रहते हैं यह मम्मी भी आ गए भाइया पापा तो बड़ सो साल पुराना कुवा है ज्यादा नहीं जाकेंगे और ना मेरा फोन चला जाएगा तो मेरे पती देव मुझे बरस पढ़ेंगे और हस्बें जी वो रहे हैं मुझे सारा कर रहे हैं कि जल्दी चलो जल्दी हम इसे खरीदने आपके लिए यह देखिए इसमें इतना जादा पुराना है कि इसमें घास कूस्ताब आ जाए हूं और मैं तयार होकर आई थी पूजा में और इधर ही किला है तो किला घूमने आये थे तो अभी दीवी जी आप लोग को दिखाएं किला ठीक है इनके पूर आने टाइम के कुछ होगा और साइद मुंसी घर होगा उस टाइप से और इनकी अंदर आपको दिखाते कि यह गेट है हभीली का हमारा राजाओं का दिखाएं कि यह देखो इतना बड़ा और पल्ले वाला धर्वाला थर्वश्या है इसलिए ताकि को युद्ध हो कि बंद आप लोग इतना पुराना एक पहले राइटा देखो सब नहीं गिरेंगे इसके अंदर दोस्तों कोई रह रहा है यह देखे यह भगवान जी का अवन कुंड बना हुआ है और यह में घर ठीक है जिसमें ऐसा कहा जाते कि राजा महराजा है कि लोग जो इन इसमें रहते हैं ताला लगा हुआ है इसके अंदर में यह देखें कितने कमरे होंगे यह लगोगे इसने मंदिर से अधरसन करके और राज में लाप चुकी लोगों गुमा दिये इतना ज़्यादा धूत हाना कि मेरा सीर दर्द होने लगा बहुत गर्मी थी उपर से हेलवेट लगा रखे थ है इसलिए थोड़े आराम करें थे क्योंकि हम लोग कर रात में तुछ दिखाना चाहता हूं लेकिन अभी मजा नहीं आएगा जब हो जाएगे अपने नाम हो जाएगे तब मैं में आजल करना में धूसरे शादी कराने जारह हूं कुंकि अब घर का जिम्मेदारी और लाप काम मेरे उंपर बहुत जाएदा पढ़गा तसलिएक 300 कंद में पुर शब्रेत लिए को असलाने के लिए चप तो कैसे लिग रहा है इसको एक शादी होगी अब हम लोग डांस करते दुनिया के पहली जबी होगी जो अपने पद्दे की सादी में डांस करते होग जाएगी जो है मौरी है इनकी भाईया का है इनके घर पर अब आहा का है ना तो सूटिंग है हम लोग का आह ना या एक रिल वीडियो का सूट है इसलिए यह लेकर की पैना रहे हैं हमको योग दोस्तों आज की व्लोग लिए दिमाद समस्झ से देख रहें बहुत सिंटे की जाह अ वोलो को लिए अपना कीम्तियों करके मेरा वोलो को देखने के लिए बहुत भूधने